Hello guys, welcome to my channel Madhu's kitchen में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ टू इन वन फ्लेवर वाला बहुत ही हेल्दी और यूनिक नाश्ते की रेसिपी। ये देखने में भी बहुत सुंदर है और खाने में भी बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तरीके से शायद ही आपने पहले कभी इसे बनाया होगा। एकदम नया तरीका आपको ये बहुत पसंद आने वाला है। बनाने में एकदम आसान है और देखने में भी एकदम यूनिक है। एकदम अलग तरीके का नाश्ता बनकर तैयार होगा। यहाँ पर हमने एक बंच पालक को अच्छे से साफ़ कर लिया है और उसको धोकर हमने तीन से चार सेकंड के लिए ही उबालना है सिर्फ़। और अब हमने पालक को उबाल लिया है और ये देखिए इसको हम छान लेते हैं। इसका सारा पानी हमको निकाल लेना है। और अब पालक को हम एक जार में डालेंगे और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे और इसका जो ये पानी है इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसी से हम आटे को गूँदेंगे। और यहाँ पर हमने पालक का भी पेस्ट बना लिया है। और यहाँ पर हमने 1 कप आटा लिया है और इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी अजवाइन मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लिया है और दो चम्मच तेल भी डाला है, उसको भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें पालक का पेस्ट डाल देंगे और अच्छे से इसको हाथों से मलते हुए एक मीडियम सॉफ्ट डो बना लेंगे। देखिए इस तरीके से कितना बढ़िया हमारा आटा का कलर आया है। इसमें हमने बिल्कुल भी कलर का यूज़ नहीं किया है। अच्छे से हाथों से मलते हुए हम इसका एक मीडियम सॉफ्ट डो बना लेंगे। और अब हमने एक बीट रूट को लिया है और ये देखिए उसको हमने छील लिया है और उसको ग्रेट कर लेंगे। और अब बीट रूट को भी देखिए हम इस तरीके से प्रेस करते हुए दबाएँगे एक छन्नी में और उसका सारा जो जूस है उसको निकाल लेंगे। और ये इतना जूस बनकर तैयार हुआ है। और अब चलिए इससे भी आटा लगा लेते हैं। इसके लिए भी हमने 1 कप आटा लिया है और ये देखिए थोड़ा थोड़ा जूस डालकर हम इस तरीके से आटे को गूंदेंगे। और इसको भी हमें देखिए इस तरीके से हाथों से मलते हुए एक मीडियम सॉफ्ट डो तैयार कर लेना है। जब तक आटा सेट हो रहा है हम इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए हमने एक पैन में दो चम्मच तेल लिया है और अब उसमें आधा चम्मच जीरा डाल लिया है। एक चौथाई चम्मच हम हींग डाल लेंगे और अब इसमें हम एक कटोरी मटर डालेंगे और अच्छे से भूनेंगे। फ्रेंड्स, हम इसमें ज़्यादा मसालों का यूज नहीं करेंगे, एकदम सिंपल तरीके से हम इसको बनाएंगे। और अब यहाँ पर हम आधा चम्मच नमक डालेंगे और अब इसे तीन से चार मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। नमक डालने से मटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी और वैसे भी ये ताज़ी मटर है तो बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। और अब देखिए मटर को तीन से चार मिनट हो गए हैं भुनते हुए और ये सॉफ्ट हो गई है। इस स्टेज पर अब हम इसे उतार लेंगे और ठंडा कर लेंगे। और मटर अब ठंडी हो गई है। अब हम इसको एक स्पून की हेल्प से दबाते हुए मैश कर लेंगे।
और अब इसमें हम थोड़ा सा प्याज डाल देंगे बारीक कटा हुआ, लगभग दो चम्मच। आधा चम्मच बारीक कटी हरी मिर्च डालेंगे। अगर आपके घर में बच्चे हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ। आधा चम्मच से थोड़ा कम नमक लिया है। नमक हमने मटर को भूनते टाइम डाला था, इसलिए अभी थोड़ा कम लिया है। आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा Garam Masala डालेंगे और अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम एक आलू डालेंगे। आलू को हमने उबाल लिया था और उसको ग्रेट कर लिया है और इसको अच्छे से मटर के साथ मिक्स कर लेंगे और ये हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। चलिए अब snacks बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक ग्रीन आटे की लोई ली है और इसकी हम एक बड़ी रोटी बना लेंगे। रोटी को हमने ना ज़्यादा पतला बनाना है और ना ही ज़्यादा मोटा बनाना है। और यहाँ पर हमारी रोटी बनकर तैयार हो गई है और यहाँ पर हमने एक छोटी कटोरी ली है। आप इसकी जगह गिलास भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं और इसकी हमें इक्वल साइज़ में पूरियाँ काट लेनी है। ये देखिए हमने एक बराबर साइज़ में सभी पूरियाँ काट ली हैं। और इसी तरीके से देखिए हमने दूसरे आटे की भी एक बड़ी रोटी बना ली है और उससे भी हम इसी तरीके से ये देखिए इक्वल साइज़ में पूरियाँ कट कर लेंगे। इसी तरीके से हम एक ही साइज़ की सारी पूरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए हमने इस तरीके की एक पूरी ली है और इसको हमको हल्का सा और बेल लेना है, थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे साइज़ में। और ये देखिए यहाँ पर हमने पूरी के सेंटर में स्टफिंग को रख लिया है और ऊपर से हमने दूसरे कलर की पूरी रखी है। ये देखिए इस तरीके से और किनारों से अब हम इसको फिंगर की हेल्प से ये देखिए इस तरीके से अच्छे से दबाते हुए चिपका देंगे, अच्छे से प्रेस करेंगे और इसको चिपका देंगे। और अब देखिए यहाँ पर मैंने एक ढक्कन ले लिया है और उसको हम बीच में इस तरीके से रखेंगे और साइड में हम छोटे-छोटे कट लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम कट लगा देंगे साइड में छोटे-छोटे। चारों तरफ हमको इसी तरीके से कट लगा लेने हैं और कट लगाने के बाद हम ढक्कन को ऊपर से हटा देंगे। और अब देखिए दो जो हमने कट लगाए थे उनके बीच वाला पार्ट लेंगे और इस तरीके से हल्के हल्के दबाते जाएंगे। और ये देखिए हमारा कितना अच्छा एक पत्ती का शेप आ रहा है, फ्लावर का शेप आ रहा है। ये देखिए इस तरीके से दो कट के बीच वाले पार्ट को हमको इस तरीके से हल्के हल्के प्रेस करना है और हमारा बहुत ही सुंदर सा डिजाइन बनकर ये तैयार हो गया है। ये देखिए, ये देखिए हमारा बहुत ही सुंदर सा और यूनिक सा डिजाइन बनकर कंप्लीट हो गया है। इसी तरीके से हम दूसरे snacks को भी तैयार कर लेते हैं। हमने बीच में स्टफिंग रख ली है और ऊपर से देखिए हमने पूरी को रख लिया है और अच्छे से प्रेस करेंगे हम चारों तरफ से।
और फिर से हम कोई ढक्कन या कटोरी या गिलास कोई रखेंगे, जो भी साइज़ हमारा फिट आ जाता है, और कट लगा लेंगे छोटे छोटे फिर से देखिए इस तरीके से हम शेप बनाएँगे। दो कट के बीच में हमको शेप बनानी है। ये देखिए इस तरीके से। इसी तरीके से हम देखिए यहाँ पर सारे snacks को कंप्लीट कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए हमने सारे snacks कंप्लीट कर लिए हैं बनाकर। चलिए अब इनको फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर हमने तेल मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लिया है। और अब देखिए इस तरीके से हम एक एक snacks को तेल के अंदर डालते जाएँगे। एक एक करके सभी को तेल में डालेंगे। एक बार में जितने अच्छे से कढ़ाई में आ जाएँ उतने ही डालें और इनको हमको थोड़ी देर तक ऐसे ही पकने देना है। जब ये एक तरफ़ से हल्के हल्के सिकने शुरू हो जाएँगे, फिर हम इनको पलट देंगे। और अब देखिए इनको हल्के हल्के पलट देंगे, दोनों तरफ़ से इनको ऐसे ही अलटते पलटते हुए सेक लेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही हमें इन्हें सेकना है, जिससे कि ये अच्छे से क्रंची हो जाएँ और क्रिस्पी बने। और ये देखिए कढ़ाई में भी कितने प्यारे लग रहे हैं और कितना प्यारा इनका कलर लग रहा है। देखिए हल्का हल्का इन पर सुनहरा कलर आने लगा है और ये अच्छे से सिकने लग गए हैं। इसी तरीके से कम से कम हमें इनको सात से आठ मिनट मीडियम फ्लेम पर सेकना होगा, फ्राई करना होगा। इनको उलटते पलटते हुए हमें दोनों तरफ़ से अच्छे से सेक लेना है। और अब देखिए यहाँ पर हमारे snacks अच्छे से फ्राई हो गए हैं और ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में ही, एकदम फ्लावर के जैसे इनकी शेप आई है। ये देखिए एक एक करके हम सबको निकाल लेते हैं कढ़ाई से, ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। देखिए कितने सुंदर फ्लावर के जैसे दिख रहे हैं। और देखिए इनका कलर भी कितना प्यारा आया है। फ्राई होने के बाद भी एकदम रेड और ग्रीन कलर के ये आपको दिख रहे हैं। देखते ही एकदम मुँह में पानी आ रहा है। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी जब इसको एक बार खाएँगे ना तो बार बार आपसे यही बनाने के लिए कहेंगे। तो चलिए अब इनको सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज आप तक पहुँच सकें। Thank you.